एनटीपीसी का अगर आप मेरा रेगुलर वीडियो फॉलो कर रहे हैं, जो मैं वीकली वंस और ट्वाइस अपलोड करता हूं टारगेट समझाने के लिए, तो देखिए मैंने वीकली टारगेट्स में फाइनल से फाइनल लेवल दोस्तों लेके चल रहे हैं, तो 98 पहला पॉसिबल लेवल और 99 फाइनल लेके चलिए। स्टॉक इससे आगे नहीं बढ़ेगा वीकली के अंदर, अगर चाहते हैं तो मंथली के भी अंदर। तो इसके अंदर मुझे पूछ रहे हैं कि एनटीपीसी अगर बढ़ेगा तो भी आगे कहाँ तक बढ़ेगा। इंस्टाग्राम में मैसेजेस आ रही हैं और मेल्स में मैसेज आ रही हैं, तो मैं सभी के सवालों का जवाब एक ही बार नहीं दे पा रहा हूँ मेल्स के अंदर और इंस्टाग्राम के अंदर, तो मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ दोस्तों। जो जो भी मुझसे सवाल पूछे गए हैं पूरे सवालों के जवाब आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिलेंगी। आगे चल के कैंडल चार्ट एनालिसिस करते हुए डिटेली बता दूंगा। तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं। Hello everyone, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं Ntpc Limited के ऊपर। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। दोस्तों अगर पॉसिबल से पॉसिबल लेवल बने Ntpc Limited के अंदर, फाइनल से अगर फाइनल लेवल भी बने दोस्तों, इसके अंदर 102 लेवल आप लेके चल सकते हैं। 102 लेवल क्यों बता रहा हूं, क्योंकि अगर आप ये नीचे का छोड़ दीजिए, ये नीचे का पूरा छोड़ दीजिए और पहले कैंडल पे फोकस करिए। कैंडल पे क्या होगा दोस्तों, इसके अंदर जो ब्रेकआउट के बाद रिवर्सल रिकवरी देखने को मिली वो 100 लेवल के पास देखने को मिली, और इसके अंदर 107 जाता हुआ जो इसके अंदर ये रिकवरी देखने को मिली दोस्तों, ये रिकवरी क्लोज करने की कोशिश करें या शॉर्ट टर्म टारगेट्स के अंदर न्यू हाई बनाने की कोशिश करें। एनटीपीसी के अंदर हम लोग 105 लेवल लेके चल सकते हैं। स्टॉक इसका न्यू हाई बनाते हुए 108 भी जाए हमें फर्क नहीं पड़ता है। अगर आप प्रोफेशनल शॉर्ट टर्म टारगेट्स में ट्रेड कर रहे हैं तो आप 105 तक ट्रेड करके चल सकते हैं दोस्तों। ऑलरेडी मैंने आपको वीडियो अपलोड करते हुए बता दिया कि स्टॉक के अंदर बॉटम ट्रेंड लाइन के बाद इसके अंदर अप ट्रेंड लाइन चालू हो चुका है और अप ट्रेंड लाइन टच करता हुआ ट्रेड कर रहा है। ये ऊपर जाके 80 लेवल भी पकड़े हमें 105 लेवल देगा, पर मैं 105, 102 लेवल तक भी रुकने के लिए नहीं बोल रहा हूँ। पर इसके अंदर पोजीशन क्या बन रहा है वो देखिए, पोजीशन कंफ्यूजन का पोजीशन बन रहा है। इसके अंदर एक बार स्ट्रॉन्ग कैंडल्स बन रही है, एक बार वीक बन रही है, फिर स्टॉक बन रही है। अब इसके अंदर रिवर्सल जाता हुआ अगर कुछ भी वीक कैंडल्स रेड में बन गई तो समझाइए, समझ जाइए कि स्टॉक के अंदर डेफिनेटली रिवर्सल रिकवरी होने वाली है। वो कैसे पकड़े पकड़े तो दोस्तों ये ऊपर जाते हुए सिग्नल को भी देख लीजिए, मैक्ड को भी देख लीजिए, मैक्ड पे फोकस करिए। अगर ये रिवर्सल जाते हुए क्लब होते हुए रिवर्सल रिकवरी लेने लगे तो ये क्लबिंग के पॉइंट के पास स्टॉक के अंदर अच्छा खासा रिवर्सल रिकवरी देखने को मिलेगा। तो इसलिए मैंने सभी को क्या बताया दोस्तों, अप ट्रेंड लाइन लगता हुआ 98 पहला लेवल पकड़ के चलिए अगर अप ट्रेंड लाइन 98 पे नहीं लगा है तो 99 पे जाता हुआ final level up trend line लग गया तो भी यही लेवल के पास एग्जिट कर दीजिए। अगर ये प्रोफेशनल शॉर्ट टर्म टारगेट्स के ऊपर जाते हुए न्यू लेवल्स बनाना चाह रहा है शॉर्ट टर्म टारगेट्स में तो स्टॉक के अंदर 108 फाइनल लेवल देखने को मिलेगा दोस्तों। अगर बना रहा है तो ही, वरना इसके अंदर ऐसे लेवल उतने आसानी से नहीं बनते, इसीलिए 102 फाइनल देके चल रहा हूँ, 102 पे एग्जिट कर लीजिए दोस्तों।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
फोर्थ दिसंबर 2020 फ्राइडे एनटीपीसी का क्लोजिंग है 98.55 पैसा। ये मैं टारगेट निकाल रहा हूँ सेवेंथ दिसंबर 2020 मंडे ट्रेड करने के लिए। मंडे लाइव मार्केट में अगर आपको मेरे लेवल्स बाइंग अपॉर्चुनिटी के देखने को मिले, सेलिंग अपॉर्चुनिटी के देखने को मिले, आप मेरे targets and stop loss live market में लेके चल सकते हैं। अगर आपकी एंट्री हो रही है मेरे लेवल्स पे, चाहे वो बाइंग साइड हो चाहे वो सेलिंग साइड हो, लाइव मार्केट में एंट्री हो रही है तो immediate target and stop loss लगा के चलिए। स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट हिट हो रहा है तो कितना प्रॉफिट हो रहा है, आपको खुद पता चल जाएगा।